तो हेलो दोस्तों, minecraft में आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और कमाल का minecraft का हैक लेके आ चुका हूँ। जी हाँ, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ऑटोमेटिक डायमंड डुप्लीकेटर फार्म कैसे बना सकते हो। जी हाँ, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लिए ऑटोमेटिक डायमंड डुप्लीकेटर फार्म कैसे बना सकते हो। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे डिक कर लेना है। तो आप लोग यहाँ पे डिक कर लीजिएगा, इस तरह आपको डिक करना है। यहाँ पे आपको रखना है सबसे पहले तो एक आपको चेस्ट लेनी है, तो आप यहाँ पे चेस्ट ले लीजिएगा, हॉपर ले लीजिएगा। उसके साथ ही आपको कुछ ऑब्जर्वर लेने और ऑब्जर्वर के साथ आपको जो है रिपीटर भी लेने। जी हाँ, तो आप रिपीटर ले लीजिए। तो आपको सबसे पहले तो यहाँ पे चेस्ट रखनी है। चेस्ट रखने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले एक, एक जो है आप लोग इस तरह से कनेक्ट कर लीजिए। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको इस तरह कवर करना है, कवर कर लीजिएगा बिल्कुल भी। तो आप लोग इस तरह से इसे बनाइएगा। ओके गाइस, तो इस तरह से आप इसे कवर कर लीजिए। आप लोग चाहो तो गिलास का यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं ऐसा करता हूँ, गिलास ले लेता हूँ। उसके बाद अब आपको यहाँ पे आना है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको मशीन बनानी है। तो मशीन बनाने के लिए आपको इस तरह से जो है यहाँ पे तीन स्टोन का जो है आपको यहाँ पे इस तरह से बना लेना है। तो बनने के बाद इस तरह आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले ऑब्जर्वर रखने हैं। तो यहाँ पे जो है आप लोग ऑब्जर्वर इस तरह से रखिए। तो आप लोग देख सकते हो आपको जो है ऑब्जर्वर रखने हैं इस तरह से, दो, तीन और चार ऑब्जर्वर आप यूज़ कीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आपको ऑब्जर्वर लेने और उन्हें आप लोग यहाँ से इस तरह रखिए। यहाँ पे आपको पांच ऑब्जर्वर लगाने, यानी कि चार इस तरफ और पांच इस तरफ, जो का जिनका एरो कुछ इस तरह होगा, आप लोग देख सकते हो। तो इस तरह आपको इसे बनाना है। तो बनने के बाद यहाँ से भी आप जो है इस तरह कवर कर लीजिए। तो इस तरह से जो है आपको इसे कवर कर लेना है। ओके दोस्तों, तो इस तरह से आपको इसे बनाना है। बनाने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले तो यहाँ पे आपको जो है अब रिपीटर का यूज़ करना है इस तरह से, जिसे आप एक पे टिक कर लीजिएगा, यानी कि एक पे आपको इसे टिक कर लेना है। एक पे कीजिए या फिर मैक्सिमम पे भी आप कर सकते हो।
इस तरह कर लीजिए। उसके बाद आपको एक स्टिकी पिस्टन लेना है। तो यहाँ पे स्टिकी पिस्टन, स्लाइम बॉल भी आपको लेना है, साथ ही आपको स्टिकी पिस्टन चाहिए। तो यहाँ पे स्टिकी पिस्टन भी आप ले लीजिएगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे लेने के बाद आपको इसे स्टिकी पिस्टन से कनेक्ट करना है और कनेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे जो है यहाँ पे लगाना है इस तरह स्टिकी पिस्टन। चार स्टिकी पिस्टन लगा लीजिएगा। आप लोग देख सकते हो इस तरह आपको स्टिकी पिस्टन लगाना है। लगने के बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बिगाड़ लिया था तो मैं इसे दोबारा से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो इस तरह आपको इसे बना लेना है। बनने के बाद यहाँ से भी आपको इसे कवर करना है। तीन ब्लॉक का आपको इस तरह से कवर बनाना है। तो इस तरह से जो है आपको इसे पूरी तरह से कवर कर लेना है। तो देख सकते हो दोस्तों, आप लोग इसे कवर कर लीजिएगा। तो हम यहाँ पे सबसे पहले लेट लेते हैं। तो आपको इसी तरह से इसे कवर में कर लेना है। तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह का आपको ये दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ पे एक ऑटोमेटिक यानी कि चालू करने के लिए एक लीवर बनाना है। तो इसके लिए आपको इस तरह से इसे लेना है। यहाँ पे आपको एक स्टिकी पिस्टन, उसके बाद आपको इसके पीछे से एक ऑब्जर्वर कनेक्ट करना है ऐसे, और यहाँ पे आपको लीवर कनेक्ट करना है। इस तरह आपको कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे से भी आप लोग चाहो तो पूरी तरह से पैक कर लीजिए। तो आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से ये मशीन तैयार हो जाएगी। इस तरह से ये मशीन तैयार होगी। ओके दोस्तों, तैयार करने के बाद अब आपको यहाँ पे सबसे पहले तो आपको वाटर का फ्लो बनाने के लिए आपको यहाँ पर सबसे आखिर में जो है यहाँ पे वाटर डालना है ऐसे। तो वाटर यहाँ पे अगर बाहर की तरफ नहीं जा रहा है तो यहाँ से आपको क्या करना है, एक और आप ऑब्जर्व, एक और आप ले लीजिएगा। तो यहाँ पे आप लोग यहाँ पे इस तरह एक और हॉपर लगा लीजिए। इस तरह आपको इसे कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के बाद यहाँ से आप इसे पूरी तरह कवर कर सकते हो। तो इस तरह से आपको इसे पूरा बना लेना है। बनने के बाद अब आपको यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ पे आपको लेना है डायमंड के जो आपके ब्लॉक है, आपका डायमंड का ब्लॉक लेना है। इसके साथ ही आपको स्लाइम बॉल लेने, जी हाँ, तो आपको इसके साथ ही स्लाइम के जो बो बॉक्स है वो आपको लेने, तो स्लाइम ब्लॉक भी आपको लेने और इन्हें आपको यहाँ पे ऊपर इस तरह लगाना है। आप लोग देख सकते हो इस तरह आपको लगाना है। इसके ऊपर आपको इस तरह से रखना है आपके डायमंड के ब्लॉक। आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको इसे कनेक्ट करना है। ओके दोस्तों, कनेक्ट होने के बाद अब आपको ये मशीन एक्टिव करनी है। एक्टिव करने से पहले मैं आपको बता दूं, आपको इसे ऊपर से भी कवर करना है, यानी कि आप इसे ऊपर से भी कवर कर लीजिएगा। कवर करने के लिए आप गिलास का यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको मैं आपको बता दूं, यहाँ पे डायमंड के हमने ब्लॉक लगाए, सिल्क टच की मदद से आप तोड़िएगा। अब आपको केवल डायमंड यहाँ पे मिलेंगे। जी हाँ, ब्लॉक आपको नहीं मिलेंगे, केवल डायमंड ही आपको मिलेंगे अगर आप बेडरॉक में यूज़ कर रहे हो तो। तो यहाँ पे आपको गिलास लगा लेना है। तो गिलास आप लोग थोड़े ऊपर लगाइएगा ताकि आपके जो ब्लॉक है वो आगे की तरफ ना गिरे। तो इस तरह से आपको इसे पूरी तरह से कवर कर लेना है। तो कवर होने के बाद अब आपको यहाँ पे ये मशीन एक्टिव करनी है। तो एक्टिव करने के लिए हम नीचे चलते हैं। तो दोस्तों अब हम इस मशीन को एक्टिव करते हैं। तो दोस्तों अब आपको ये मशीन एक्टिव करनी है और जैसे ही आप इस मशीन को एक्टिव करोगे तो आपके जो यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से जो है ऑटोमेटिक आपकी जो मशीन है वो आगे पीछे होना शुरू हो जाएगी। और जैसे ही आपकी ऑटोमेटिक शुरू होगी मशीन आगे पीछे होना, यहाँ पे देख सकते हो, तो आप जो है हनी ब्लॉक का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे आपके डायमंड के जो डायमंड है वो डुप्लीकेट होंगे। तो आप लोग इसी तरह, मैं आपको बता दूं कि ये जो टेक्निक है केवल जावा में काम करेगी, तो आप इसी तरह से अपने लिए ऑटोमेटिक डायमंड फार्म बना सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।